नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब लोग। साथियों, anti corruption bureau के साथ आपका एक्सपीरियंस बिटर ही रहा होगा। एक्चुअली क्या होता है कि शुरुआत में तो ये मीठे ठग की तरह बातें करते हैं कि आप घबराए नहीं, आप सच जो है उगल दें और जो भी आपकी हेल्प है हम एज पर लॉ जो है कोर्ट में कर देंगे, और अल्टीमेटली आपसे ही एविडेंस कलेक्ट करके आपके विरुद्ध वो एविडेंस कोर्ट में उपयोग में ली जाती है। साथियों, क्या होता है कि हमें लीगल जानकारी नहीं है। जब एंटी करप्शन ट्रैप करती है तब हम डर के मारे कई बातों को बोल जाते हैं, कई बातों पे कन्फेशन भी दे जाते हैं, जिसका अल्टीमेटली फ़ायदा जो है प्रोसिक्यूशन को कोर्ट में मिलता है। मैं एक बात स्पष्ट कर दूं कि जब भी आपके पार्ट पर एलिस डिमांड है या मांग की जो है स्थिति आ रही है या रिकवरी की स्थिति आ रही है या एक्सेप्टेंस की स्थिति आ रही है, तो वहाँ पर इनिशियल ऑफेंस जो है धारा 7 preventionofcorruptionact का बनता है। अब वहाँ पर क्या है, अपने खिलाफ प्रिजम्पशन है, अवधारणा है, तो वहाँ पर कोर्ट ये प्रिज्यूम कर सकती है कि आपने जो है रिश्वत की मांग करी है, रिश्वत को प्राप्त किया है और रिश्वत भी आपसे जो है रिकवर हो गई है। अगर ये तीनों पैरामीटर प्रथम दृष्टया रूप से स्पष्ट हो जाते हैं तो वहाँ पर कोर्ट प्रिजम्पशन ड्रॉ कर सकता है। जिस गेम को हम आसानी से कंटेस्ट कर सकते हैं, अब वो गेम उतना ही मुश्किल हो गया, उनकी होशियारी से नहीं, हमारी बेवकूफ़ी से। एक्चुअली मैं आपको एक लीगल बात बताना चाहता हूं जिसकी जानकारी आपको आज तक नहीं दी गई, और यदि किसी व्यक्ति के साथ एंटी करप्शन की ट्रैप कार्रवाई होती है तो वहां पर ये जानकारी उसके काफ़ी काम आने वाली है। साथियों, एक सेक्शन जो है आप नोट रखें, सेक्शन है 41D ऑफ CrPC। ये सेक्शन ये कहता है कि आपका विधिक अधिकार है to consult a lawyer of your own choice. Hindi में कहेंगे कि आपको ये अधिकार है कि इन्वेस्टिगेशन के दौरान जब इंटरोगेशन की प्रक्रिया होती है तो वहाँ पर आप अपनी पसंद के वकील के उपस्थिति में कार्रवाइयाँ करने के लिए ये कह सकते हैं। ये प्रोटेक्शन इसलिए दिया गया है कि हमको लीगल जानकारी नहीं होती है और कई बार घबराकर हम कन्फेशन दे जाते हैं और जुर्म स्वीकार कर लेते हैं, या कई बार घबराकर ऐसी बात कह जाते हैं जो हमें नहीं कहनी चाहिए, तो वहाँ पर हमें लीगल प्रोटेक्शन मिल सके, हमारे राइट्स को लीगल डिफेंडिंग मिल सके, तो वहाँ पर ये संवैधानिक अधिकार भी कह लीजिए, इसको विधिक अधिकार भी कह लीजिए, ये हमें दिया गया है। क्योंकि 41D CrPC का जो अल्टीमेट संवैधानिक पार्ट है ये है आर्टिकल 21 ऑफ Constitution of India, जो ये कहता है कि हमारी लाइफ और लिबर्टी जो है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। अनड्यू प्रोसीजर से या कन्फेशन के माध्यम से या डराकर धमकाकर इसको नहीं छीन सकते, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ये सेक्शन जो है दिया गया है। अब साथियों, करना क्या है, जब भी एंटी करप्शन की ट्रैपिंग कार्रवाई चल रही है तो वहाँ पर घबराने का नहीं है, इधर उधर आपको फ़ोन भी नहीं करने, आप अपने वकील स्वयं हैं। उस समय केवल एक छोटी सी युक्ति जो है आपको फॉलो करनी है। वो युक्ति क्या है कि मुझे मेरे वकील से मिलाया जाए, मेरे वकील से कंसल्ट कराया जाए, उसके बाद मैं आपके समस्त प्रश्नों का जो है उत्तर देने के लिए बाध्य हूँ। उससे पहले अगर कार्रवाई करते हैं तो समस्त कार्रवाइयाँ इनलीगल होंगी। इस बात को बार बार कहें, इस बात को लिखकर भी दें। आप कागज़ भी मांग सकते हैं ब्यूरो से, या आपको दिया जाएगा। आप पेन भी मांग सकते हैं ब्यूरो से, आपको दिया जाएगा। अगर ये ब्यूरो वाले बेईमानी करते हैं और आपका समर्थन जो है वो नहीं करते हैं, तो वहाँ पर जब पहली बार आपको कोर्ट में पेश किया जाएगा तो इस बात को जो है मेंशन कर दें या करवा दें कि मेरे साथ जो है इस इस तरह से बेईमानियाँ हुई है, मुझे वकील का जो है सपोर्ट नहीं दिया गया और मेरा कन्फेशन जो है गलत तरीके से रिकॉर्ड किया गया है। आप जो कहेंगे मजिस्ट्रेट जो है वो लिखता जाएगा। जिसका फ़ायदा क्या मिल रहा है साथियों, अब है पते की बात। तो रिसेंटली पोजीशन जो है वो क्लियर हो चुकी है कि मामला कितना भी गंभीर हो, इवन एंटी टेररिस्ट एक्टिविटी का मामला भी है, पर वहां पर इन्वेस्टिगेशन के दौरान यदि अक्यूज्ड को किसी लॉयर का एक्सेस नहीं मिला है तो वहां पर उसका नेचुरल जस्टिस का राइट और right to consult a lawyer of his own choice directly और इनडायरेक्टली जो है वो इन्फ्रिंग हो जाता है। तो वहां पर कंसर्न अक्यूज जो है बेल पाने का अधिकारी हो जाता है, जिस संबंध में आप आई बटन में जाकर वीडियो में देख सकते हैं। तो साथियों घबराए नहीं, इनिशियली गड़बड़ी करने के बजाय या गलत डिसीजन लेने के बजाय सूझबूझ से काम लें। कोर्ट केस लड़ना कोई बड़ा इशू नहीं है, पुलिस की प्रोसीडिंग बड़ा इशू नहीं है, केवल आपकी घबराहट ही जो है उनको मजबूती प्रदान कर देती है। ये उसी तरह से है कि हम रोड पर चल रहे हैं और कुछ कुत्ते हमारे पीछे भाग रहे हैं और हम आगे भाग रहे हैं, कुत्ते पीछे भाग रहे हैं, तो अल्टीमेटली आपको ये डर है कि कुत्ते काट जाएंगे और कुत्तों को लग रहा है कि ये चोर है। तो वही स्थिति जो है पुलिस कार्रवाई में जो है आपके सामने हो जाती है कि आप भाग रहे हैं और वो आपको जो है भगा रहे हैं। तो भागने का नहीं है, घबराने का भी नहीं है, स्थितियों का जो है सामना करने का है। कम से कम आपको लीगल जानकारी जो मैं दे रहा हूं उससे आपका कॉन्फिडेंस जो है बूस्टअप होगा और भविष्य में ऐसी स्थिति आ गई तो वहां पर इजीली आप अपने राइट्स को जो है इन्फोर्स कर पाएंगे। तो साथियों लड़े मजबूती से, अपने राइट्स को इन्फोर्स करें, घबराए नहीं। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।